हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि Windows Server 2012 में हम DNS Server रोल को कैसे Install और Configure करते हैं। DNS कॉन्सेप्ट वीडियोस में जब हमने DNS Server टाइप्स के बारे में जाना था, तब हमने देखा था कि DNS के तीन Server टाइप्स होते हैं, जो कि हैं primary DNS server, secondary DNS server और कैशे ओनली DNS Server. तो इस वीडियो में हम Server 2012 के ऊपर कैशे ओनली DNS Server को Configure करने का मेथड सीखेंगे। चलिए इसके लिए जरा हम अपने network को समझ लें। हमारे network में कुछ क्लाइंट्स हैं, यानी कि ऐसे कंप्यूटर्स जिनके ऊपर क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम Install हुआ हुआ है। वो Windows 7, Windows 8, Windows XP या फिर नॉन Windows ऑपरेटिंग सिस्टम या लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम्स भी हो सकते हैं। इसके अलावा हमारे network में एक Server इंस्टॉल्ड है जिसके ऊपर Server 2012 ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल्ड है और इसी के ऊपर हम DNS Server रोल को Install करके इसी Server को एक्ट करवाएंगे as a cache only DNS server. ये Server हमारा इंटरनेट से कनेक्टेड होना चाहिए। इसे इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए आप किसी भी टेक्निक को यूज कर सकते हैं। आप इसके ऊपर पब्लिक आईपी एड्रेस को Configure कर सकते हैं और इसे इंटरनेट से कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप नेटपैड के थ्रू भी इसे आईपी एड्रेस प्रोवाइड करवा के इसकी Configuration कर सकते हैं। यानी कि कुछ भी हो, ये Server हमारा इंटरनेट से कनेक्टेड होना चाहिए। हमने इसको नेटपैड के थ्रू आईपी एड्रेस प्रोवाइड किया है और इसके ऊपर जो आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर्ड है वो है 192.168.1.110 और यही आईपी एड्रेस बाकी सभी क्लाइंट्स के DNS Server एड्रेस में हम Configure करेंगे और फिर ये सभी क्लाइंट्स इस DNS Server को यूज करके नेम रेजोल्यूशन परफॉर्म करेंगे। तो चलिए इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए चलते हैं अपने Windows Server 2012 के ऊपर। तो देखिए मैं अपने Windows Server 2012 के ऊपर आ गया और इसके ऊपर हमने Server मैनेजर को ओपन कर रखा है। ये एक फ्रेश Installation है और इसमें अभी कोई भी Server रोल Install नहीं है। नए Server रोल या फीचर्स को ऐड करने के लिए Server मैनेजर के डैशबोर्ड में से हम ऐड रोल्स एंड फीचर्स को क्लिक करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट बटन को क्लिक करते हैं और आपके सामने दो ऑप्शंस हैं, जिनमें से हम रोल बेस्ड और फीचर बेस्ड Installation जो कि डिफॉल्ट सिलेक्टेड है उसे ही सिलेक्ट रहने देते हैं और नेक्स्ट बटन को क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखिए मेरे Windows Server 2012 का नाम और उसके ऊपर कॉन्फ़िगर्ड आईपी एड्रेसेस आपको दिखाई दे रहे हैं। तो इस सिस्टम के ऊपर दो आईपी एड्रेसेस हैं और इसके ऊपर जो आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर्ड है वो है 192.168.1.110 और यही आईपी एड्रेस हमारे सभी क्लाइंट्स के लिए DNS Server एड्रेस की तरह एक्ट करेगा।
जिन्हें हम नेम रेजोल्यूशन प्रोवाइड करवाना चाहते हैं। इसके बाद मैं नेक्स्ट बटन को क्लिक करता हूं और ऐसा करते ही Server 2012 के ऊपर जो रोल्स Install हो सकते हैं वो आपके सामने आ जाते हैं। तो इनमें से मैं DNS को सिलेक्ट करता हूं। आपके सामने एक पॉपअप विंडो आई कि कुछ फीचर्स को भी इसके लिए ऐड करना पड़ेगा, कुछ टूल्स को, तो हम इन्हें भी ऐड करवा देते हैं और इस ऐड फीचर्स बटन को क्लिक करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट बटन को क्लिक करते हैं। अगर आप कोई एडिशनल फीचर को Install करना चाहते हैं तो आप यहां से सिलेक्ट कर सकते हैं। हम ऐसा ना करके नेक्स्ट बटन को क्लिक करते हैं। आपको DNS Server के बारे में जानकारी दी जा रही है। इसके बाद अगेन नेक्स्ट बटन, और यहाँ पे एक ऑप्शन है कि अगर Server को रिस्टार्ट करने की जरूरत पड़े तो उसको ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट कर दिया जाए। हम इस बटन को क्लिक कर देते हैं। आपसे कंफर्मेशन मांग रहा है, येस को क्लिक करते हैं और DNS Server रोल को Install करने के लिए Install बटन को क्लिक करते हैं। ऐसा करने के बाद देखिए Installation का प्रोसेस स्टार्ट हो रहा है। तो इस Installation प्रोसेस को कुछ समय लगने वाला है, तो उतनी देर के लिए हम वीडियो को पॉज करते हैं और जैसे ही ये कंप्लीट होता है हम वीडियो कंटिन्यू करेंगे। तो देखिए हमारा Installation का प्रोसेस कंप्लीट हो गया है और इस Server के ऊपर DNS Server रोल Install हो गया है। यहाँ से मैं क्लोज बटन को क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए हमारे पास रोल्स एंड Server ग्रुप्स में एक और टाइल अवेलेबल हो गई है जो कि DNS नाम से है और इसे मैनेज करने के लिए मैं यहाँ से DNS को सिलेक्ट करता हूँ। आपके सामने वो सभी सर्वर्स आ जाएंगे जिनके ऊपर DNS Server रोल इंस्टॉल्ड है। हम Server को सिलेक्ट करते हैं, इसे राइट क्लिक करके यहाँ से DNS मैनेजर को ओपन कर लेते हैं। तो देखिए आपके सामने DNS Server दिखाई दे रहा है आपको। यहाँ पे फॉरवर्ड लुकअप जोन्स हैं, रिवर्स लुकअप जोन्स हैं। ये दोनों के दोनों आपको खाली दिखाई दे रहे हैं क्योंकि अभी हमने कोई भी जोन इसमें क्रिएट नहीं किया है और हम इसे सिर्फ Cache Only Server की तरह एक्ट करवाना चाहते हैं। तो मैं इसको क्लोज करता हूं और अब आप क्लाइंट्स के ऊपर उनके TCP/IP प्रॉपर्टीज में DNS Server के ऊपर 192.168.1.110 को Configure करके इस Server के थ्रू नेम रेजोल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं, यानी कि वो कंप्यूटर्स नेम रेजोल्यूशन के लिए इस DNS Server को यूज करेंगे। तो चलिए इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए हम किसी एक क्लाइंट के ऊपर जाते हैं और वहां पे ये एड्रेस उसके TCP/IP प्रॉपर्टीज में DNS Server के आईपी एड्रेस में Configure करके देखते हैं और फिर चेक करते हैं कि क्या वो इंटरनेट एक्सेस कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा। लेकिन इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने से पहले चलिए जरा हम अपने network कार्ड्स की प्रॉपर्टीज में चलते हैं और यहाँ से मैं उस एथरनेट कार्ड को डिसेबल कर देता हूं जिसके ऊपर 10.10.10.183 आईपी एड्रेस है, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। और अब सिर्फ इस Server के ऊपर एक ही एथरनेट कार्ड एक्टिव है और जिसके ऊपर आईपी एड्रेस 192.168.1.110 है और जिसका डिफॉल्ट गेटवे 192.168.1.1 है, जो कि हमारे network का राउटर एड्रेस है, यानी कि गेटवे का एड्रेस है। तो चलिए अपने क्लाइंट कंप्यूटर के ऊपर चलते हैं।
तो देखिए मैं अपने क्लाइंट कंप्यूटर के ऊपर आ गया और यहाँ आने के बाद मैं network की प्रॉपर्टीज में जाता हूँ और यहाँ से एडेप्टर सेटिंग्स को चेंज करता हूँ। तो इसके ऊपर दो एथरनेट कार्ड इंस्टॉल्ड हैं, लेकिन एक को हमने डिसेबल कर रखा है। तो जो कार्ड एनेबल है हम उसको ओपन करते हैं, उसकी प्रॉपर्टीज में जाते हैं, इंटरनेट प्रोटोकॉल v4, TCP/IP v4 को ओपन करते हैं और यहाँ पे एक आईपी एड्रेस Configure करते हैं। मान लीजिए 192.168.1.125 इसका डिफॉल्ट मास्क और गेटवे हमारे राउटर का एड्रेस जो कि सभी के लिए सेम रहेगा, सभी कंप्यूटर्स के लिए जो इंटरनेट एक्सेस करना चाहते हैं। और उसके बाद 192.168.1.110 यानी कि उस DNS Server का एड्रेस जो कि अभी अभी हमने Install किया है। इसको ओके बटन को क्लिक करते हैं, अगेन ओके बटन को क्लिक करते हैं और क्लोज बटन को क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ से हम किसी भी वेब ब्राउजर को ओपन करते हैं। मैं इंटरनेट एक्सप्लोरर को ओपन करता हूँ और ऐसा करने के बाद देखिए इमीडिएटली गूगल का होम पेज हमारे सामने ओपन हो गया है, यानी कि हमारा DNS Server परफेक्टली वर्क कर रहा है। चलिए क्वेश्चन टाइम, आप मुझे क्वेश्चन का आंसर दीजिए। आप मुझे बताइए कि इस वीडियो में हमने DNS के किस Server टाइप को Install किया है। आपकी ऑप्शंस हैं primary DNS server, secondary DNS server या फिर कैशे ओनली DNS Server. आप इस क्वेश्चन का आंसर नेक्स्ट 15 सेकंड्स में नीचे कमेंट्स में जरूर टाइप करें। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि हम Windows Server 2012 के ऊपर DNS Server रोल को कैसे Install कर सकते हैं और उसके बाद हमने इसी DNS Server के आईपी एड्रेस को यूज करके network में नेम रेजोल्यूशन का प्रैक्टिकल भी परफॉर्म किया। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.